देखो माने जोग हाई कोट ने एही कह सानुंके जड़ी है लफाफे खुल लणगे ता लफाफे नाम होए उन्हा ते कारवाई करें ते जड़ी नाम ने उन्हा ते सक्त तो सक्त कारवई हो क्योंकि एक छोटा मुद्दा नहीं है गा पंजावदी जवानी नूं पिछले कई सब्सक्राइब खुले करनें तो चिटने बहुत सरे करांच चित्टी रंगे सत्थर पशाते बहुत सरी सडीयां पैना दे रंगलीयां चुनीयां दे रंग चित्टे करते जब्दा कि पैसा कमाके अपनियाँ प्रोपेटी योड़ि जिननें भी उद और नाम असी उन्हें करांगे कनोन दें गार नाम में अस्तरा क्योंकि ओं कॉंफिडेंशल है नाम जदो कार भई हो गी तो नोद भी पता लागे जुके की ता नाम से को या पिल्कुल पिल्कुल एम जदो ओं लफा पी आये शाठी कोड़े असी लुट तो यहाज था था अकिसालिक पौछ यूट ऑन्वार अधर जी यूछ नर्व में तक्ष फेल्डा वाणीत कोजुला लिए नी ओक पहल सरकार केंदी से खोलें ना फिर सरकार बदल की ओगी पता है कि एक हम साठी आड़ें दी है सो इस करके असी तक है इस तक इने कि बहुत लेत है पहले ही जल्दी तो जल्दी अगार वही है अब इसको लेकर फुर भी जर्विन देलिकिनाट यास्क्राइब को है वह बत बहुत देगी मुझे कोई उमीद नहीं है केंदर सरकार से जैसा मैंने अभी आपका कुश्चन एक तरह से रेपिटीशन ही है कि विपक्षी एकता इंपोर्टेंट नहीं है जनतंत्र के अंदर जनता इंपोर्टेंट है नमबर एक नमबर दो एजेंडा पॉजिटिव होना चाहिए अगर सारे मिलके ये कहें कि हम इसको हराने के लिए आए हैं तो जनता को वो पसंद नहीं आता जनता कहते है हारने का काम या जिताने का काम हमारा है हमारे ओपर छोड़ दो अगर कोई भी फॉर्मेशन होता है जनतांतर के अंदर चार पार्टियां साथ आती है दो पार्टियां साथ आती है तीन दस वो जनता के लिए क्या करेगी उनका पॉजिटिव एजेंडा क्या है वो एजेंडा जनता के सामने रखना होगा जनता को जिसका एजेंडा पसंद बाले दो मैं